नमस्कार दोस्तों, wealth sky के एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और बात करेंगे इस वीडियो में हम निफ्टी एंड बैंक निफ्टी के बारे में, दोनों के चार्ट को अंडरस्टैंड करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे। कल मंथली एक्सपायरी होने वाली है निफ्टी की और आज बैंक निफ्टी की एक्सपायरी ने क्या किया, इस चीज़ को हम अंडरस्टैंड करने की कोशिश करेंगे। तो जल्दी से इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले ग्लोबल मार्केट देख लेते हैं। और अगर हम करेंटली ग्लोबल मार्केट देखें तो यहाँ पे एक लाइफ टाइम हाई लगाने के बाद कह सकते हैं डाउ जोन्स थोड़ा सा यहाँ पे कंसोलिडेशन कर रहा है। आपको दिख रहा है फ्लैट से ट्रेड कर रहे हैं ग्लोबल मार्केट, तो कोई ज़्यादा बहुत बड़ी तेज़ी और मंदी हमें ग्लोबल मार्केट में नहीं दिख रही है। ठीक है, चलते हैं अपने मार्केट पे और समझते हैं। तो कल का अगर वीडियो आपने देखा होगा तो कल मैंने आपको एक पॉइंट बताया था कि जो स्मार्ट लोग हैं वो पच्चीस हज़ार का शॉर्ट स्ट्रैडल बेच के काम कर रहे हैं। तो आपको क्या है कि अगर ऊपर ये करीब 25,130 से 150 के पास जाता है तो वहाँ पे आप सेल कर सकते हो। नीचे आपको करीब करीब 24,850 के आसपास मिलता है या फिर 24,900 के आसपास, वहाँ पे आप यहाँ पे बाय कर सकते हो। तो आप एग्जैक्टली देख सकते हो आज का जो हाई था वो करीब करीब 25,130 का था, वहीं से इसने ऑलमोस्ट देखा जाए तो करीब करीब 90 पॉइंट ऊपर से यहाँ पे निफ्टी ने डाइल्यूट कर दिए। ठीक है, बैंक निफ्टी पूरे दिन साइडवेज रहा था, बैंक निफ्टी में कुछ ज़्यादा एक्शन था नहीं, आप देख सकते हो। इसने मॉर्निंग में ये थोड़ा सा नीचे आया, फिर रिकवर होके और फिर ये साइडवेज चला गया यहाँ पे। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे एक चीज़ दिख रही है कि जो निफ्टी की एक्सपायरी है वो पच्चीस हज़ार के लेवल पे हो सकती है, तो उसी के हिसाब से हम यहाँ पे प्लान करने वाले हैं। तो सबसे पहली चीज़ देखो, ऑप्शन चेन डाटा में अगर आप देखोगे तो क्लियर दिख रहा है यहाँ पे जो पच्चीस हज़ार की पुट है वहाँ पे करीब करीब एक करोड़ अठारह लाख का ओपन इंटरेस्ट है और कॉल पे कितना है सिक्सटी सेवन लाख का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है। पच्चीस हज़ार सौ की कॉल पे करीब एटी एट लाख का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है, पुट पे कितना है फोर्टी फोर लाख का ओपन इंटरेस्ट और पच्चीस हज़ार पचास की पे दोनों पे लगभग लगभग बराबर का ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे दिख रहा है। ठीक है, इतना आपको क्लियरली समझ में आ गया। अब यहाँ पे देखो चार्ट पे अगर हम चलें तो आपको क्या दिख रहा है कि यहाँ पे एंड ऑफ the day यहाँ पे एक करेक्शन देखने को हमें मिला है। ठीक है, तो कहीं ना कहीं अगर ये गलती से दोबारा से पच्चीस हज़ार अस्सी, पच्चीस हज़ार नब्बे के आसपास खुलता है तो डेफिनेटली एक बार इसको शॉर्ट किया जा सकता है। टारगेट हम यही लेके चलेंगे पच्चीस हज़ार का। ठीक है, इसके आसपास की एक्सपायरी हो सकती है, यही टारगेट लेके हम यहाँ पे चलेंगे। अब अगर मान लो ये खुलते ही इसके नीचे चला जाता है तो फिर अपॉर्चुनिटी ज़्यादा कुछ मिलेगी नहीं, बट अगर ये गलती से फ्लैट खुल जाता है या थोड़ा सा गैप अप खुल जाता है तो फिर डेफिनेटली आपको यहाँ पे एक मौका मिल सकता है एक पुट लेने का और पच्चीस हज़ार की एक्सपायरी के लिए आप प्ले कर सकते हो। ठीक है, क्योंकि कुछ बहुत बड़ा एक्शन होगा वो तभी हो सकता है या तो ये पच्चीस हज़ार एक सौ पचास के ऊपर निकले या फिर आपका ये चौबीस हज़ार नौ सौ के नीचे निकले, बट फ़िलहाल नौ सौ के नीचे जा नहीं सकता। तो कहीं ना कहीं इसी चैनल के अंदर ये वॉलेटिलिटी क्रिएट करेगा, तो आपको इसी हिसाब से प्लान करना है। अगर पच्चीस हज़ार सौ के आसपास मिलता है सेल करिए और चौबीस हज़ार नौ सौ आठ सौ पचास के आसपास मिलता है तो बाय करने की कोशिश करिएगा। ठीक है, निफ्टी हो गया, बैंक निफ्टी की बात कर लेते हैं। तो बैंक निफ्टी की अगर आप बात करोगे तो यहाँ पे बैंक निफ्टी में कुछ ज़्यादा दिख ही नहीं रहा है, क्योंकि आप देख सकते हो यहाँ पे ये इस तरीके ये इस तरीके से ये चैनल बना के ऊपर रेजिस्टेंस फेस कर रहा है और नीचे आपके पास इस तरीके से ये एक सपोर्ट वाला चैनल है। तो ये इस तरीके से आप चाहो तो इसको एक्सटेंड कर लो, ठीक है ना। तो अभी भी ये इसी के बीच में टाइम पास करके ऊपर जाता हुआ दिखाई देगा। ब्रेकडाउन कब आएगा? ब्रेकडाउन आएगा 51,000 के नीचे ट्रेड करे, और 51,000 के नीचे जब तक नहीं जाता तब तक ये साइडवेज टू पॉजिटिव रहेगा बैंक निफ्टी। इस पर आपको ज़रूर थोड़ा सा फोकस करना है, क्योंकि जब तक ये थोड़ा सा बड़ा मूवमेंट देने के लिए रेडी नहीं होगा तब तक थोड़ा सा यहाँ पे प्रॉब्लम है। और फिलहाल निफ्टी को लाइफ टाइम हाई ले जाने में आईटी का बहुत बड़ा पार्टिसिपेट रहा। ज़्यादातर IT stocks life time high के पास पहुँच चुके हैं, तो जाहिर सी बात है कि निफ्टी तो चल रहा है बट बैंक निफ्टी में देखते हैं कब मूवमेंट आएगा यहाँ पे। और नीचे अगर ये इस लेवल को ब्रेक करता है जो कि आपका करीब 50,800 इसके नीचे जाएगा तो दोबारा से ये वीक होता हुआ दिखाई देगा, ठीक है। ग्लोबल मार्केट की सिचुएशन मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया, कुछ ज़्यादा बड़ा यहाँ पे नेगेटिविटी तो है नहीं, तो जाहिर सी बात है हम पॉजिटिव मान के चलेंगे। तो जब तक ग्लोबल मार्केट पॉजिटिव है तो हमारे मार्केट में कोई ज़्यादा करेक्शन हमें देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। तो आई होप दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।